Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे पनीर काली मिर्च क्रीमी वाइट ग्रेवी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप इसे बेहद पसंद करेंगे। रेसिपी अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर करना और चैनल पे अगर नए हों तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। पनीर काली मिर्च बनाने के लिए सबसे पहले हमने लेना है पनीर। तो 200 ग्राम मैंने ये पनीर लिया है। अब हमें चाहिए दो टेबलस्पून ताज़ा दही। अब इस रेसिपी का जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है काली मिर्च। इसके लिए हमने लिया है पौना चम्मच काली मिर्च पाउडर। तो दही में हमने बिल्कुल थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर डालना है और हमने लेनी है दो चम्मच ताज़ी मलाई। तो इस मलाई को पहले मैंने मिक्सी में कुछ सेकंड के लिए चला लिया था। अगर आपके पास बाज़ार की फ़्रेश क्रीम है तो सेम क्वांटिटी में आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। पनीर और मलाई को हमने डेढ़ दो मिनट के लिए अच्छे से बीट कर लेना है और फिर पनीर के पीसेस को हमने इस तरीके से कट करके इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें मैंने डाला है चम्मच का चौथा हिस्सा धनिया पाउडर और सेम क्वांटिटी में मैंने डाला है जीरा पाउडर। पनीर को मिक्स करके हमने 15-20 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देना है। अब पैन में हमने लेना है एक tablespoon refined oil. Refined oil जब गर्म हो जाए तब हमने इसमें थोड़ी सी क्रश की हुई छोटी इलायची डाल देनी है और एक मीडियम साइज़ के प्याज को हमने रफली चॉप करके इस तरीके से इसमें डाल देना है। इसे लगातार चलाते हुए जब प्याज का कलर हल्का सा ब्राउन हो जाए तब हमने इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देना है। लहसुन की आपने इसमें सिर्फ दो कली ही कद्दूकस करके डालनी है और एक इंच अदरक का, उसे भी हमने कद्दूकस करके इसमें डाल दिया है। इसे रेस्टोरेंट जैसा रिच फ्लेवर देने के लिए इसमें डाल दें आठ नौ काजू। तो काजू भी हमने इसमें प्याज के साथ ही रोस्ट कर लेने हैं। जब प्याज का कलर इस तरीके से ट्रांसपेरेंट सा हो जाए तब हमने गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है और इलायची का हमने छिलका अलग कर देना है और इसके बीज जो है वो इसी में डाल देने हैं। और इसमें डाल दें एक दो हरी मिर्चें और थोड़ा सा दूध और इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट आपने मिक्सी में इसका बना लेना है। इसका हमने फाइन पेस्ट बना लिया है। अब उसी पैन में हमने डालने हैं दो पीस बटर के। बटर डालने की इसमें बिल्कुल भी कंजूसी ना करें क्योंकि तभी इसका रेस्टोरेंट स्टाइल शाही टेस्ट आएगा। बटर जब मेल्ट हो जाए तब हमने इसमें डालनी है दो छोटी इलायची, दो लौंग। इनको हमने कुछ सेकंड ही रोस्ट करना है। फिर इसमें डाल देना है काजू और प्याज का पेस्ट। और सबसे ज़रूरी चीज़ कि जैसे ही आप इस पेस्ट को इसमें डालते हैं उससे पहले ही आपने गैस की फ्लेम को फिर बिल्कुल स्लो कर देना है क्योंकि काजू वाला पेस्ट एकदम से तले में लग जाता है, तो इसलिए गैस की फ्लेम को आपने धीमा रखना है और इसे कॉन्टीन्यूसली चलाते जाना है जब तक कि उबाल के इसमें बबल्स आना शुरू ना हो जाए। इतना काली मिर्च पाउडर हमारा बच गया है क्योंकि इतना ही काली मिर्च पाउडर इसमें सफिशिएंट है। अब इस ग्रेवी को हमने बिल्कुल धीमी आंच पे दो तीन मिनट तक पकाना है। दूध और दही में जो भी चीज़ हम डालते हैं तो उसी का फ्लेवर उसमें एकदम से आ जाता है, तो इसमें हमारा अदरक, लहसुन और प्याज का फ्लेवर बिल्कुल अलग से नहीं आना चाहिए, तो इसलिए हमने इसे बिल्कुल धीमी आंच पे दो तीन मिनट तक अच्छे से पकाना है। इसमें रेस्टोरेंट वाला फ्लेवर देने के लिए इसमें दो लौंग और एक छोटा सा पीस दालचीनी का, उसका हमने फाइन पाउडर बना लिया है।
जो कि हमने इसमें डाल दिया है और इससे ज़्यादा मसाला हमने इसमें नहीं डालना है। मुझे इसे पकाते हुए तीन मिनट हो गए हैं। अब जो हमने मैरिनेट किया हुआ पनीर रखा था वो भी इसमें डाल देना है और इसे लगातार चलाते जाना है। अभी हमने इसमें नमक नहीं डालना है जब तक इसमें उबाल ना आ जाए और इसे कॉन्टीन्यूसली हमने चलाते जाना है। अगर हम इस टाइम इसमें नमक डाल देते हैं तो ग्रेवी हमारी फट सकती है। तो इसे कॉन्टीन्यूसली चलाते जाएं जब तक इसमें उबाल ना आ जाए। ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब हमने इसमें नमक ऐड कर देना है। इस पनीर काली मिर्च में इस क्रीमी ग्रेवी का बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। कुछ हटकर कुछ अलग सा फ्लेवर आता है इसका। मैरिनेट किया हुआ पनीर डालने के बाद इसे हमने बिल्कुल लो फ्लेम पे दो तीन मिनट तक पकाना है। ये ग्रेवी बहुत जल्दी गाढ़ी हो जाती है। मुझे इसे पकाते हुए दो मिनट हुए हैं। अब इस टाइम हमने इसमें डालनी है एक डेढ़ छोटा चम्मच बीट की हुई मलाई और तीन चुटकी क्रश की हुई कसूरी मेथी। अब इसे हमने एक मिनट तक पकाना है ताकि कसूरी मेथी का भी इसमें फ्लेवर आ जाए। एक मिनट पकाने के बाद ग्रेवी कुछ इस तरह से गाढ़ी सी हो जाती है। अब इसे हमने गर्मा गर्म ही सर्व करना है क्योंकि ठंडी होने पे ये ग्रेवी और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। अगर ग्रेवी आपको थोड़ी ज़्यादा गाढ़ी लगे तो आपने क्या करना है, थोड़ा सा इसमें ठंडा दूध डाल के मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा ऊपर से इसमें काली मिर्च पाउडर डाल दें। हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल पनीर काली मिर्च बनकर तैयार है। रेस्टोरेंट की सारी चीज़ों का मज़ा हम अपने घर में बनाकर ले सकते हैं और अपने हाथ की बनी हुई चीज़ों की तो बात ही कुछ अलग होती है। आप इसे सॉफ्ट ब्रेड, कुलचा, नान या सिंपल चपाती के साथ सर्व करें।